Muglai Chicken Dum Biryani की रेसिपी बनाते हैं। जैसा नाम है वैसी ही ये शाही रेसिपी बनकर रेडी होती है। तो ये चिकन बिरयानी बनाने के लिए हम लेंगे 1 किलो चिकन। इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा कप डाल लेते हैं दही। दही गाढ़ा लेंगे या फिर आप दही का पानी निकाल कर ले लीजिए। पाउडर मसाले में डालते हैं 1 चम्मच धनिया का पाउडर, 1 चम्मच है ज़ीरे का पाउडर, 1 चम्मच डालेंगे तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर और 2 चम्मच भरकर डाल देते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। आधा चम्मच डालेंगे सफ़ेद मिर्चों का पाउडर या फिर आप काली मिर्चों का पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच है हल्दी का पाउडर, 1 चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। तली हुई प्याज 2 मुट्ठी भर कर डाल लेंगे या फिर आप 4 मीडियम साइज़ की प्याज को फ्राई करके डाल लीजिए। 5 से 6 हरी मिर्चें बीच से स्लिट करके डाल देंगे। खड़े मसालों में लेंगे दालचीनी, लौंग, स्टार फूल और 2 है तेज़पत्ता। 1 चम्मच डाल देंगे काला ज़ीरा। 2 बड़े चम्मच मोटा चॉप किया हुआ पिस्ता डालते हैं, 2 बड़े चम्मच चॉप किया हुआ काजू है और 2 बड़े चम्मच चॉप किया हुआ बादाम डाल देंगे। थोड़े से हैं पुदीने के पत्ते और थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालते हैं। Fresh Cream इसमें डाल देंगे आधा कप या फिर आप घर के दूध की मलाई को अच्छी तरह से फेंट कर इसमें डाल लीजिए। नमक इसमें चिकन के हिसाब का डाल लेते हैं। घी डाल लेते हैं इसमें 2 बड़े चम्मच। अच्छी तरह से मसालों को मसलते हुए चिकन के साथ मिक्स कर लेना है। चिकन बोन्स के साथ है, अगर आप इसे मैरिनेट कर लेंगे 2 से 3 घंटों के लिए तो चिकन बहुत ही जूसी और टेंडर बनकर रेडी होगा। तो ढक देंगे इसे और फ्रिज में रख देते हैं मैरिनेट होने के लिए। अब चावल बनाना है तो इसके लिए उबलते हुए पानी में डालेंगे ये सारे खड़े मसाले। 5 से 6 हरी मिर्चें हैं कम तीखी वाली, थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालते हैं, आधे नींबू का रस निचोड़ लेंगे, नमक 1 बड़ा चम्मच डालते हैं, 1 चम्मच डाल देंगे काला जीरा। 3 से 4 मिनट के लिए खड़े मसाले हाई फ्लेम पर पानी में उबल जाए तब हम इसे निकाल सकते हैं या फिर आप इसे इसी तरह से रख लीजिए। अब चावल डालना है। 1 किलो बासमती चावल है, इसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगोकर धोकर पानी ड्रेन कर लिया है। चावलों को हम 50 से 60% तक पकाएंगे। हाई फ्लेम पर पानी में बॉईल आ जाने दीजिए और 2 से 3 मिनट के लिए चावलों को उबलते हुए पानी में रहने दीजिए। बस फिर हम चावल को निकाल कर चिकन के ऊपर बिछा सकते हैं। तो चिकन को मैंने फ्रिज से निकाल लिया है, इस पर अब कोई गार्निशिंग नहीं करेंगे, बस चावलों को हमें इस पर डाल देना है। तो 50 से 60% पके हुए चावल इस पर डाल देते हैं। चावलों को अच्छी तरह से सारी तरफ हमें फैला लेना है। अब आधा कप पिघला हुआ घी हम चावलों के ऊपर डाल देंगे। चावलों के ऊपर घी डालने से चावल तो खिले खिले बनेंगे और घी नीचे जाकर मसालों में अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाएगा। पीला फूड कलर मैं चावलों पर डाल रही हूँ, आप चाहें तो ज़ाफ़रान को पानी में भिगोकर भी डाल सकते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते, पुदीने के पत्ते और तली हुई प्याज डाल लेते हैं। बिरयानी को हमें दम पर पकाना है तो इसे अच्छी तरह से हम सील कर लेंगे ताकि स्टीम बिल्कुल भी बाहर न निकले और चिकन एकदम नरम मुलायम पककर रेडी हो।
मैं आटा लगा रही हूँ पतीले के ऊपर। आप चाहें तो पतीले पर एल्यूमिनियम फॉइल लगाकर, ढक्कन लगाकर भी इसे सील कर सकते हैं। अब बिरयानी को हम दम पर पकाएंगे 40 से 45 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर। दम पर बिरयानी पक जाए इसके बाद फ्लेम बंद कर देंगे और 10 मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं और फिर ढक्कन हटा लेंगे। खुशबूदार, बहुत ही टेस्टी, लाजवाब जायके वाली मुगलाई चिकन बिरयानी बनकर रेडी है। सर्व कर लें इसे रायता, चटनी या सैलेड के साथ।